Hello everyone, welcome back on the platform of Ecostudy. Today we are going to discuss what are the important previous year question of EDPI 1. EDPI 1 का प्रीवियस ईयर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या क्या है जिसके आने की चांसेस है, ये सारी चीजें आपको मैं इस वीडियो के अंदर बताऊँगा। तो मैं ये भरोसा दे सकता हूँ कि आपको ये 10-15 मिनट के वीडियो देखने के बाद आपको ये अच्छे तरीके से पता चल जाएगा कि क्या हमें पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। ठीक है, तो चलिए हम लोग बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मैं हूँ सौरभ सिंह और आप देख रहे हैं Ecostudy. और साथ ही साथ लास्ट में हम जा करके कुछ आपके लिए अनाउंस भी करेंगे, तो ये लास्ट में जा करके अनाउंस करते हैं। ठीक है, so first of all let's see कि आपका इम्पोर्टेंट टॉपिक क्या है, what are the important topic. तो जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करने के बाद हम्म, पिछले दस साल के प्रीवियस ईयर को, तो उसके बाद मैंने ये निकाला है जो कंक्लूजन ये है कि टोटल जो है वो आठ क्वेश्चन आते हैं। <clears throat> टोटल एट क्वेश्चन आते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन आता है वो है economic growth and economic development, उसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं। कैसे क्वेश्चन होंगे? इकोनॉमिक डे ग्रोथ और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बीच में क्या रिलेशन है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो मल्टी डायमेंशनल है, <clears throat> सॉरी इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो मल्टी डायमेंशनल है, तो ये बताइए। What are the different aspect of the economic development, है ना। इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो सफिशिएंट नहीं है सिर्फ, ये बताइए इसके ऊपर आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। तो पहला क्वेश्चन का जो टाइप है आप देख सकते हैं, क्वेश्चन पढ़िए, what are the concept of economic development, discuss the various factor that influence economic development. Economic development are a multi development are the multi dimensional process, in the statement बताइए। Economic development and distinguish it from economic growth, economic growth economic development में क्या डिफरेंसेस है, ये मल्टी डायमेंशनल प्रोसेस है, बताइए कैसे। Growth is necessary but not sufficient, explain करिए, ठीक है ना। Distinguish between economic growth, economic development, it is a multi-dimensional process. Uh, बताइए क्या है develop developing country, developed economy, क्या है दोनों में differences. What are the core value of development, what are the main responsible for the divergence between developed nation, क्या रिस्पॉन्सिबल है, एक नेशन डेवलपिंग है, लेस डेवलप्ड है, एक डेवलप्ड है, what are the factor that responses, ठीक है ना। उसके बाद इकोनॉमिक ग्रोथ जो है uh, वो वो बात करता है ये चीज का, एक economic development talks about the quality of life, economic growth talks about the income of the people. Elaborate the differences, दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट इंडिकेटर जो है वो बेटर बेटर है सस्टेनेबल के लिए, ये सही है या गलत है, इसको बताइए, मेरिट क्या है। तो ये सारा आपका क्वेश्चन जो है वो economic growth and इकोनॉमिक डेवलपमेंट से क्वेश्चन पूछे। सबसे पहले दोनों है क्या, दोनों के बीच में डिफरेंसेस क्या है, ये मल्टी डायमेंशनल प्रोसेस है, इस चीज को एक्सप्लेन करिए। ग्रोथ नेसेसरी नहीं है, वो ग्रोथ नेसेसरी है बट सफिशिएंट नहीं है, उसको एक्सप्लेन करिए। तो ये सारा question core value of development, फिर उसके बाद डिफरेंट आपका कि जब जो ग्रोथ है वो ग्रोथ का क्या रहा है कि कौन से पीरियड में आफ्टर इंडिपेंडेंस आपका ग्रोथ बताना है, उसके ऊपर भी एक बार क्वेश्चन पूछ चुके हैं। Major driver of the growth of the Indian economy, है ना। और और capital formation, better infrastructure, efficient institution and technological innovation are are important for economic growth. तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट इसको, इस रीजन को एक्सप्लेन करी। तो ये सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जो कि पहला क्वेश्चन आता है economic growth and economic developments, ठीक है। तो मैं ये लिख दिया हूँ क्या इंपॉर्टेंट है, दोनों के बीच में difference is not sufficient, multi dimensional extra. Second जो क्वेश्चन आपका पूछा जाता है वो है पॉपुलेशन से। पॉपुलेशन से क्वेश्चन पूछा जाता है कि इंडिया का पॉपुलेशन क्यों लगातार इंक्रीज कर रहा है, व्हाट आर द रीजन कि गवर्नमेंट का पॉलिसीज आने के बाद भी इंडिया का लगातार पॉल्यूशन सॉरी पॉपुलेशन बढ़ रहा है, उसका क्या रीजन है, उसका सॉल्यूशन सॉल्यूशन बताओ। It's not pollution, it's population, ठीक है। तो उसका सॉल्यूशन हमें आ, बताना है कि कैसे पॉल्यूशन को कंट्रोल कर सकते हैं और क्या पॉलिसीज है जो कि कंट्रोल नहीं कर पा रही, उसमें क्या खामियाँ हैं, और पॉल्यूशन और पॉपुलेशन कैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट को हिंडर करता है, कैसे रोकता है, बाधा उत्पन्न करता है, ये चीजें हमें बताना है, ठीक है ना। पॉपुलेशन और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बीच में क्या रिलेशन है, ये चीज को, नेचर क्या है पॉपुलेशन का इंडिया के अंदर, ये बताना है। डेमोग्राफिक डिविडेंड किसे कहते हैं, ये बताना है। तो रिसेंट जो क्वेश्चन है वो डेमोग्राफिक डिविडेंड से बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं, डेमोग्राफिक डिविडेंड, तो इसको बिल्कुल आपका पता होना चाहिए। तो this are the question that are asked from population. एक क्वेश्चन आपका पॉपुलेशन से रहते ही है कि पॉपुलेशन क्यों इंक्रीज कर रहा है, क्यों पॉपुलेशन आपका, उसका सॉल्यूशन क्या है, क्यों अभी तक कंट्रोल नहीं कर पाए हैं, क्या इकोनॉमिक डेवलपमेंट को hinder, demographic dividend, nature of population. तो आप क्वेश्चन देख सकते हैं पॉपुलेशन के ऊपर क्या है। <clears throat> Discuss with the reference to the India the statement relationship between population growth and economic development, ठीक है, दोनों के बीच में रिलेशन।
Population growth hinder economic development of a country, explain करिए, बता चुके हैं ये इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। Discuss government effort why India not able to control population, क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। Give suggestion to control population, policy बताइए। Nature of population, population growth hinder economic development, demographic dividend आप देख सकते हैं रिसेंट में 2022 के अंदर ये क्वेश्चन आ सका है, आ रखा है। डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है, डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है, रिसेंट का क्वेश्चन है, ठीक है ना। कैसे पॉपुलेशन का जो ये एक्सप्लोइजेशन, एक्सप्लोइजेशन है कंट्री के अंदर, अ, उसको, उसको गवर्नमेंट कैसे कंट्रोल कर सकती है, कि उस गवर्नमेंट का क्या एफर्ट है, पॉलिसी बताना है। तो ये आपका क्वेश्चन बनता है जो कि पॉपुलेशन से आता है। Next is your unemployment. Unemployment से किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, तो एक क्वेश्चन आपका अनएम्प्लॉयमेंट से भी आता ही आता है। तो अनएम्प्लॉयमेंट से क्वेश्चन पूछते हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट क्यों है इंडिया के अंदर, वाई, क्यों ज्यादा है इंडिया के अंदर, why it is so high, what are the nature, cause and type of unemployment in India, क्या नेचर है, क्या काउज है और टाइप क्या है, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट किसे कहते हैं, सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट किसे कहते हैं, ठीक है ना। आ, तो ये साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट किसे कहते हैं, तो ये टाइप सारा आपको पता होना चाहिए। नेचर क्या अनएम्प्लॉयमेंट का, काउज क्या करता है, ये पता होना चाहिए। साथ ही साथ अनएम्प्लॉयमेंट क्यों, what are the policies जो आया है अनएम्प्लॉयमेंट को कम करने के लिए इंडिया में आफ्टर इंडिपेंडेंस, तो ये पॉलिसीज आपको पता होना चाहिए कि क्या-क्या पॉलिसी आया इंडिया के अंदर। लाइक, अ, मनरेगा आया था, अ, ए, ए, एम जी नरेगा आया था, तो वो आपको पता होना चाहिए कि एम जी नरेगा के अंदर 100 दिन का वर्क, ठीक है ना। अ, फिर, फिर और, अ, नेहरू रोजगार योजना आया था, संपदा रोजगार योजना आया था। तो, तो ये सारे पॉलिसीज आपको पता होना चाहिए कि क्या पॉलिसीज था, कब आया था, ताकि आपको क्वेश्चन में इलेबोरेट करके लिखने में ज्यादा बेहतर। तो आइए हम क्वेश्चन देखते हैं अनएम्प्लॉयमेंट से क्या पूछे हैं। That is the explain the nature and type of the unemployment, nature type, specific programme बताइए जो कि रूरल एरिया के लिए आया है, तो बताया आपको एमजी नरेगा है ना, और फिर ग्रामीण संपदा योजना, तो ये sir nature and cause, disguised unemployment, source of capital formation बताइए, cause of high, high employment, unemployment है ना। स्पेसिफिक प्रोग्राम बताइए जो गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया है टू रिड्यूस अनएम्प्लॉयमेंट, क्यों अनएम्प्लॉयमेंट इतना ज्यादा है इंडिया के अंदर, है ना। आ, आप, आप क्या नेक्स्ट क्वेश्चन ऐड है कि कैपिटल इंटेंसिव हैवी इंडस्ट्री के कारण अनएम्प्लॉयमेंट है, ये बताइए। Nature and cause of unemployment, फिर से नेचर एंड कॉज, या फिर से cause of unemployment recent year में, है ना? Different type of unemployment generation scheme scheme बताइए। What are the high cause of unemployment programme बताइए। Nature and cause of unemployment तो ये सारा क्वेश्चन आप देख सकते हैं जो कि अनएम्प्लॉयमेंट के ऊपर पूछा गया। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? नेचर क्या है? कॉज क्या है? टाइप क्या है? क्यों ज़्यादा है? और पॉलिसीज़ क्या है? यही तीन पार्ट से आपका क्वेश्चन पूछते हैं जो कि अनएम्प्लॉयमेंट से है। ठीक है? तो अनएम्प्लॉयमेंट भी डन तो आपका तीन क्वेश्चन आपका डन हो गया। सबसे पहला इकोनॉमिक डेवलपमेंट पॉपुलेशन और आपका unemployment next one is planning planning से क्वेश्चन पूछते हैं। पहले पूछते थे रिसेंट ईयर में थोड़ा सा कमा है। <clears throat> कमा नहीं है, अलग डिफरेंट वे में पूछते। तो पहले प्लानिंग से क्वेश्चन आता था, बताइए what are the short term and the long term goal of the planning what are the different source of financing बताइए प्लानिंग के अंदर आपका फॉरेन एड डेफिसिट फाइनेंसिंग का क्या रोल है? इसका मेरिट क्या है? डीमेरिट क्या है? जो हम फाइनेंस करते हैं इसके थ्रू तो इसका मेरिट क्या है? डीमेरिट क्या है? ठीक है? तो ये फिर अब जो पूछे जाते हैं क्वेश्चन वो आते हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म्स क्योंकि इकोनॉमिक रिफॉर्म भी क्या था? एक प्लानिंग के तौर पे ही लाया गया था, ठीक है ना? तो इकोनॉमिक रिफॉर्म पूछे जाते हैं कि क्यों इंडिया के अंदर इकोनॉमिक रिफॉर्म आया what are the reason और इकोनॉमिक रिफॉर्म में क्या आया, है ना? What are the policies that are taken under economic reform and what are the result of economic reform on Indian economy है ना? वो आ, वो आपका इकोनॉमिक टर्म में भी आपको बताना है कि आपका इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर क्या इफ़ेक्ट हुआ इनकम के ऊपर क्या इफ़ेक्ट हुआ जीडीपी पर कैपिटा के ऊपर क्या इफ़ेक्ट हुआ जीडीपी के ऊपर क्या इफ़ेक्ट हुआ। साथ ही साथ आपका सोशल मेजर्स के बारे में बताना लाइक पॉवर्टी इनइक्वलिटी के ऊपर आपका क्या इफ़ेक्ट हुआ। तो this are the question that are asked from the planning तो हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। तो आप देख सकते हैं कि प्लानिंग से आपका क्वेश्चन जो है वो explain the long term and the short term objective of the planning long term short term objective बताना है, ठीक है ना? क्यों कॉन्फ्लिक्ट है आपस में या कॉम्प्लीमेंट्री है, ये बताइए। Explain the relationship relative importance of the foreign aid and the deficit financing in the five year plan बता रखा हूँ आपको। What are the relative merit and demerit of the different source of financing India बता रखा हूँ कि ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं। इकोनॉमिक रिफॉर्म 1991 के अंदर क्या था? वेरियस रिफॉर्म बताइए। ठीक है ना? Next one is source of financing finance कहाँ से इंडियन प्लान के अंदर किया जाता था, ये बताइए। फॉरेन एड और डेफिसिट फाइनेंसिंग का क्या रोल है? न्यू जो 2022 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है that is the explain the rationale and the main features of the new economic policies of 1991 in India and its impact of the Indian economy. ठीक है ना? तो न्यू बिल्कुल रिसेंट में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि 1991 के इकोनॉमिक रिफॉर्म का क्या इम्पैक्ट है इंडिया के ऊपर और इसका फीचर्स क्या है। तो ये क्वेश्चन आपका प्लानिंग से पूछे जा रहे हैं। रिसेंट में जो है वो आपका इकोनॉमिक रिफॉर्म 1991 से क्वेश्चन आते हैं। ओके, हाँ, next question is on policy. Policy के ऊपर क्वेश्चन पूछते हैं, एक क्वेश्चन आते हैं फिर से पॉलिसी से आते हैं, एक क्या पहले दो भी आ चुके हैं, तो पहले प्रीवियस ईयर के अंदर इससे दो भी क्वेश्चन आ चुके हैं। तो सबसे पहला जो है वे रेट ऑफ सेविंग और कैपिटल फॉर्मेशन, ये दोनों के बीच में रिलेशन क्या है ये अच्छे तरीके से समझना है, कैसे डिपेंडेंट है, क्यों रेट ऑफ सेविंग इंडिया के अंदर ज्यादा है बट उसके बाद भी इंडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट कम है, what are the reason, what are the paradox under this. तो ये सारा चीज आपका rate of saving capital formation के अंदर कवर होगा। What are the source of domestic saving, domestic saving India के अंदर कहाँ से आता है, सोर्स उसका क्या है, ये बताना है। Next one is monetary policies क्या है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, मॉनेटरी पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट क्या है, ठीक है ना। तो मॉनेटरी पॉलिसी आपका शॉर्ट नोट्स के अंदर भी आता है, instrument of objective of monetary policy short notes के अंदर भी आता है। तो ये next one is your fiscal policy क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है एंड फिस्कल डेफिसिट क्या है, ठीक है ना। कैसे हम फिस्कल पॉलिसीज को, फिस्कल डेफिसिट को सॉल्व कर सकते हैं फिस्कल पॉलिसीज के द्वारा। तो this are the question that I ask from the policy part. और भी है like reason for low saving and investment, reason बताइए क्या है लो सेविंग और इन्वेस्टमेंट का इंडिया के अंदर। Cause of low capital formation, important one, cause of low capital formation क्या रीजन है लो कैपिटल फॉर्मेशन के लिए। तो this are the question sub part that are asked from the policy part, ठीक है। तो देख सकते हो, अब क्वेश्चन हम देख लेते हैं। Planning policy, do you think the present rate of saving and capital formation are are adequate? हमको इसको इम्प्रूव करने के लिए क्या करना चाहिए? मॉनेटरी पॉलिसी उसका इंस्ट्रूमेंट बताइए। Source of domestic saving in India है ना, explain the paradox of high saving and low rate of economic growth in India, ठीक है। सेविंग ज्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ कम है। सोर्स ऑफ सेविंग बताइए क्या है, पैराडॉक्स बताइए क्या है, trend and cause of low rate of capital formation in India बताइए क्या रीजन है, ठीक है ना। What are the objective of fiscal policies, कैसे फिस्कल रिफॉर्म ले ताकि फिस्कल डेफिसिट आपका कम हो, बताइए अच्छे तरीके से, ठीक है। साथ ही साथ इसके शॉर्ट नोट्स भी आते हैं like monetary policy, fiscal policy, capital formation, low rate of capital formation, तो ये सारे इससे शॉर्ट नोट्स भी आते हैं। गेटिंग? तो ये टाइप के क्वेश्चन आपके पॉलिसीज वाले पार्ट से पूछते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट आपका क्या है, that is your fiscal federalism. तो फिस्कल फेडरलिज्म के अंदर से क्या क्वेश्चन आते हैं, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे है वो ये है, that is the issue in centre and state financial condition.
ठीक है ना। सेंट्रल और स्टेट के बीच में फाइनेंशियल रिलेशन में क्या इशू है, क्या प्रॉब्लम है, तो ये बताना है, ठीक है। मेजर इशू क्या है, काउस क्या है, तो ये इंपॉर्टेंट है। रिसेंट ईयर में भी ये पूछा गया है कि सेंटर और स्टेट के बीच में क्या है। ये लगातार एक ही क्वेश्चन आता है, सेंटर और स्टेट के बीच में क्या है, और 14 15 फाइनेंशियल कमीशन, 14 15 फाइनेंशियल कमीशन का क्या आपका रिकमेंडेशन है वो आपको बताना है, ये भी इंपॉर्टेंट वन है, ठीक है। Next one is rising public expenditure over after independence. India का पब्लिक एक्सपेंडिचर लगातार बढ़ते जा रहा है, इसका क्या कंसर्न है, what are the problem that arise in the future, या अभी अराइज हुआ है, क्या है। तो ये आपका तीन क्वेश्चन, तीन सब पार्ट है जो कि फिस्कल फेडरलिज्म से आने की आ ही रहे हैं, हर एक ईयर आ रहे हैं। तो आपका सेंटर स्टेट 14 15 ये सारे क्वेश्चन आपके क्लियर होने चाहिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं फिस्कल फेडरलिज्म का what are the centre state financial relation, what are the cause and consequences of growth of public expenditure in India since independence, center and state relationship, what are the recommendation of the, uh, uh, existing financial commission, center and state financial relationship, 14 financial commission, ठीक है ना, centre state relationship recent year के अंदर, स्टेट how to improve, क्या 14 फाइनेंशियल कमीशन के द्वारा रिकमेंडेशन है, deficit financing is necessary well, deficit financing हम नहीं कर सकते, क्या हमारा इंटरनल सोर्स है जिसके थ्रू हम डेफिसिट फाइनेंसिंग को कम कर सकते हैं। तो this are the question that are asked from the fiscal federalism. Important one is central state and what आपका, आपका 14 एंड 15 फाइनेंशियल कमीशन, तो ये आपका इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ शॉर्ट नोट्स के अंदर भी इससे क्वेश्चन पूछते हैं कि बताइए 14 फाइनेंशियल कमीशन क्या है या 14 फाइनेंशियल कमीशन, 15 फाइनेंशियल कमीशन क्या है, तो ये चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। Next part is your last part, that is seventh part, जो आपका, uh, 15 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, उसका जो ला सेवेंथ पार्ट है वो है poverty and inequality. Poverty and inequality, तो इससे क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, what are the cause and effect of poverty and inequality, cause and effect पूछे हैं। उसके बाद और ये पॉलिसी क्या आया है पॉवर्टी एंड इनइक्वलिटी के अंदर, what are the policies that are coming for poverty elevation, poverty या इनइक्वलिटी को कम करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा क्या-क्या एफर्ट किए गए हैं, क्या-क्या पॉलिसीज लाए गए हैं और क्यों पॉलिसी जो है वो वर्क नहीं किया, व्हाट क्या रीजन है पॉलिसी के वर्क नहीं करने के कारण। लाइक आप, अ, अ, पास्ट के अंदर फूड फॉर वर्क प्रोग्राम, और भी बहुत सारे पॉलिसीज लाए गए 1970 के बाद 1970 टू 1990 के बीच में बहुत सारे पॉलिसीज पॉवर्टी एंड इनइक्वलिटी को कम करने के लिए लाए गए। क्यों, क्या रीजन था लाने का, क्यों कम नहीं हुआ, ठीक है, पॉलिसीज में क्या प्रॉब्लम था, तो ये आपको एक्सप्लेन करना है। साथ ही साथ आप, आप अपना सजेशन देंगे कि किस तरीके से हम पॉवर्टी एंड इनइक्वलिटी को कम कर सकते हैं फ्यूचर में, या गवर्नमेंट के द्वारा क्या स्टेप लिया गया। तो these are the question asked from the poverty and inequality. Let us see what are the question trend आपका गया है। That is the eradication of poverty and inequality is the most important role, uh, of plan development in country. Poverty inequality को खत्म करना मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल है। Uh, तो बताइए कैसे इस गोल, uh, जो है इंडिया के रिस्पेक्ट में ये नहीं पूरा हुआ है, ठीक है ना। एक्सप्लेन भी करिए कि क्या poverty, uh, elevation and inequality programme है, ऑब्जेक्टिव है, जो वो क्या फैक्टर है जो इसको रोक रहा है पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम को या इनइक्वलिटी को कम करने में, कौन सा फैक्टर है। तो reason and effect of inequality, what are the measure to reduce सरकार के द्वारा, एंटी पॉवर्टी प्रोग्राम क्या है, काउस क्या है पॉवर्टी का। तो ये रिसेंट ईयर के अंदर what do you understand by poverty, absolute and and in relative terms, is income poverty same as the inequality of income in society, explain the cause of the poverty, poverty elevation, elevation measures, तो ये आपको बताना, ठीक है। तो ये जो है वो मेन क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है। तो ये सात टॉपिक आपका ये पता हो जाना चाहिए कि ये सात टॉपिक में से आपका क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएँगे, हंड्रेड परसेंट। फिर से देयर इज नो शॉर्टकट, कोई भी शॉर्टकट नहीं है, कोई भी, ए, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ नहीं कह सकता है कि चार क्वेश्चन दिया उसमें में से दो तीन आ जाएगा, पढ़ लो वो टॉपिक पास हो जाओगे। No, this is not a way, और मैं उसको फॉलो भी नहीं करता हूँ। That's why, uh, I ask you to prepare all this topic. At least ये सेवन में से तो फाइव टॉपिक आपके प्रिपेयर्ड अच्छे तरीके से हो जाने चाहिए, मिनिमम, मिनिमम फाइव और मैक्सिमम सेवन। तो ये आपके प्रिपेयर्ड हो जाने चाहिए, तब आपकी चांसेस बहुत अच्छी रहेगी। फिर आपको एग्जाम में इधर उधर देखना नहीं पड़ेगा, ठीक है ना, या फिर बैठना नहीं पड़ेगा, बिल्कुल अच्छे तरीके से आप पेपर को लिख करके आएँगे, ठीक है। और ये प्रिपेयर्ड कैसे करें उसके लिए मैं हूँ गेटिंग, तो उसके लिए मैं हूँ। तो लास्ट जो क्वेश्चन नंबर एट आपका आएगा, टोटल वन ट्वेंटी मार्क्स के आते हैं पेपर, जिसमें से आपको पाँच बनाने होते हैं। तो लास्ट जो आएगा वो शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट नोट्स आएगा what are the sustainable development, sustainable development क्या है, सस्टेनेबल एसडीजी क्या है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, ठीक है ना, एचडीआई क्या है। तो ये दोनों से एक शॉर्ट नोट्स हमेशा बन रहा है। Vicious cycle of poverty, monetary policies क्या है ये, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन क्या है ये, what are the role of human form, uh, uh, formation in economic development, this is important one, monetary policies important one, demographic transition is important one. तो ये पाँच में से ए, दो आ ही जाएँगे, ठीक है। फिर पॉवर्टी लाइन क्या है, trend in saving and in investment, occupational structure क्या है इंडिया के अंदर आफ्टर इंडिपेंडेंस, तो ये बताना है। Role of fiscal policies in economic development, ठीक है ना, reason for slow capital formation. तो ये कैपिटल फॉर्मेशन जब हम पढ़ेंगे, आ, आ, वहाँ पे, अ, सेविंग एंड, अ, कैपिटल फॉर्मेशन का जो रिलेशन था, तो वहीं पे आपको पता चल जाएगा what are the reason for slow capital formation, ठीक है। जब फिस्कल पॉलिसी हम पढ़ेंगे तो वहाँ, वहाँ पे हमें पता चल जाएगा what are the role of fiscal policies in economic development. Saving and investment, saving के जगह पे पता चल जाएगा। ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर इंडिया के अंदर, पॉपुलेशन के अंदर पता चल जाएगा। Getting my point. Poverty line, poverty and inequality पढ़ेंगे वहाँ पे पता चल जाएगा। मॉनेटरी पॉलिसी हम लोग पॉलिसी वाले पार्ट में कवर करेंगे। डेमोग्राफिक ट्रांजिशन हम लोग पॉपुलेशन वाले पार्ट में कवर करेंगे। Vicious cycle of poverty, poverty वाले पार्ट में। H D I, S D I economic development वाले पार्ट में। तो ये आपके शॉर्ट नोट्स हैं जो कि बनेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि आपका क्या पूछा जाएगा आपके एग्जाम के अंदर, तो यही आठ टॉपिक में से आपका आने वाला है और इससे कहीं से भी बाहर से नहीं आएगा, कहीं से भी बाहर से नहीं आएगा, रिमेम्बर, ठीक है। तो ये चीज को आप नोट भी कर सकते हैं या फिर नीचे में आपको मैं PPT दे दूँगा। साथ ही साथ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है आपका जो आया है उसका भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाकर के आप डाउनलोड भी कर सकते हैं अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को, ठीक है। तो इसी देख सकते हैं आप, ये सारे क्वेश्चन को एनालाइज करने के बाद ही मैं आपको यहाँ पर इतना करा पा रहा हूँ, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर, आ, प्रोवाइड कर दूँगा। अब बात आया कि प्रिपेयर्ड कैसे करें। हमें, हम अब दो क्वेश्चन का आंसर देख लिए, लेकिन अब बात आया हम व्हाट, हमें पढ़ना क्या ये हम पता कर लें। अब, अब हमारा आता है हाउ, कैसे, कैसे पढ़ना है, कैसे प्रिपेयर्ड करें।
तो कैसे प्रिपेयर करें उसके लिए, ये आपके लिए, ये आपके लिए। तो आपका ये ये इलेवन नहीं टेन, ठीक है। तो आपका दस से EDPI-I वन का कोर्स शुरू होने जा रहा है, ठीक है। सेमेस्टर फिफ्थ के लिए EDPI-I वन के लिए दस नवंबर से कोर्स शुरू होने जा रहा है। तो इसको आप जाइए और इसे अभी स्कैन करें, ठीक है। नीचे भी मैं लिंक दे दूंगा उस गूगल फॉर्म को, आप गूगल फॉर्म नीचे आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा, उस गूगल फॉर्म को जाकर के आप फिल करें, ठीक है। ये पेमेंट करें, देख सकते हैं आप सिर्फ आपको कितना one ninety nine for all. आपका फिफ्टीन लेक्चर होगी, तीन लेक्चर इन अ वीक होगी, तीन से चार भी हो सकती है, ठीक है। ड्यूरेशन आपका रात का टाइम होगा, ठीक। तो ये आपका कोर्स के अंदर कवर है, ऑनलाइन कोर्स। तो साथ ही साथ आप चलते जाएं, क्योंकि ये ना सोचे कि एग्जाम आएगा तो उसके दो तीन दिन में के अंदर हम कवर कर लेंगे, because ये जो पार्ट है वो आपका फिगर का पार्ट नहीं है, कॉन्सेप्ट का पार्ट नहीं है, ये डिस्क्रिप्टिव पार्ट है। डिस्क्रिप्टिव, और डिस्क्रिप्टिव चीज के लिए आपको पढ़ना पड़ता है, है ना। आपको आपका जो नोट्स होगा वो लंबा बनेगा, ठीक है। आ, उसके अंदर कॉन्सेप्ट कम रहेगी लेकिन लिखना ज्यादा रहेगा। लाइक जैसे पॉलिटिकल साइंस वगैरह हिस्ट्री में होता क्या, उसमें लिखना ज्यादा रहता है, दिमाग के अंदर है उस चीज को एलेबोरेट करते रहो। उसी तरीके से यहाँ तो जिनका भी सोच है कि दो तीन दिन के अंदर कवर कर लेंगे, तो आप फिर लिख नहीं पाएंगे। आपके पास सोच होगा लेकिन आपके लिखने के लिए वर्ड नहीं होगा। इसलिए आप जाए अभी से हमारे साथ जुड़िए, ठीक है। और ये स्पेशल आप ही के लिए बिल्कुल है। और हम लोग फिर स्टार्ट करते हैं। दिस इज नाइन्थ नॉट, इसे tenth, this is from tenth of November we start. ये वन नाइन्टी नाइन रुपीज आपको पे कहाँ करना है, इस व्हाट्सएप नंबर पे, और फिर आपको ये गूगल फॉर्म फिल करते टाइम वहां पे आपको फोटो स्क्रीनशॉट आपको अपलोड करनी, ठीक है। तो चलिए ये आपका पूरा डिस्क्रिप्शन हुआ, और कैसे करना है उसके लिए हम लोग क्लासेस में मिलते हैं दस तारीख से।
फिर वहाँ पर हम लोग जुड़ेंगे और ये EDPI-I 1 को अच्छे तरीके से, जैसे मैंने आपको बिल्कुल डिस्क्रिप्टिव वे में बताया कि क्या क्या क्वेश्चन पूछते हैं, कैसे क्वेश्चन पूछ, एक एक पार्ट को हम लोग अच्छे तरीके से कवर करते जाएंगे हर एक लेक्चर के अंदर, और इस तरीके से इसका भी बहुत अच्छे तरीके से काम करेंगे EDPI-I 1 के, और आपको कोई भी प्रॉब्लम एग्जाम के अंदर नहीं आने देंगे, ये मेरा भरोसा है। ठीक है, तो चलिए हम लोग मिलते हैं क्लासेस के अंदर। आशा है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ शेयर करें, क्योंकि ये चैनल मेरा नहीं, ये चैनल आप सभी का है। आप सभी ने ही इसका ग्रोथ कराया है, आप सभी के कारण मैं यहाँ हूँ, इसलिए आप लोग जितना हो सके शेयर करें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।